क्वेश्चन दिया है गुणनफल में अभाज्य गुणनखंडों की कुल संख्या है। अभाज्य गुणनखंडों की कुल संख्या निकाल लेंगे। यहाँ पर दिया है चार की पावर नौ, चार भाज्य संख्या है, इसको अभाज्य संख्या बनाएंगे तो ये हो जाएगा दो की पावर दो, दो की पावर दो होता है चार की पावर नौ गुणा, यहाँ पर दिया है नौ, नौ भी भाज्य संख्या है, नौ को अभाज्य संख्या बना लेंगे, तीन की पावर दो की पावर चार गुणा सात अभाज्य संख्या है तो सात को ऐसे ही लिख देंगे। जब p की पावर दिया हो n की पावर m तो बराबर होता है p की पावर n गुणा m। तो यहाँ पर हम इससे सॉल्व कर लेंगे इसे, ये हो जाएगा दो की पावर अठारह गुणा तीन की पावर आठ गुणा सात की पावर सात। सभी घातों का योग कर लेंगे, अठारह प्लस आठ प्लस सात, सभी घातों का योग हो जाएगा तैंतीस, तो इनके गुणनखंडों की कुल संख्या हो जाएगी तैंतीस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, संख्या दी है, इसमें अभाज्य गुणनखंडों की संख्या निकालनी है। दिया है दो की पावर बीस गुणा पाँच की पावर दस गुणा आठ भाज्य संख्या है, इसको अभाज्य संख्या बना लेंगे तो ये हो जाएगी दो की पावर तीन की पावर चार। ये हो जाएगा दो की पावर बीस गुणा पाँच की पावर दस गुणा दो की पावर बारह। सभी घातों का योग कर लेंगे, बीस प्लस दस प्लस बारह, तो इनके गुणनखंडों की संख्या हो जाएगी बयालीस। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। संख्या दी है, इसके गुणनफल का कुल अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना है। सॉल्व कर लेंगे इसे। सोलह भाज्य संख्या है तो इसको अभाज्य संख्या बना लेंगे। दो की पावर हो जाएगा चार की पावर सात गुणा सत्ताईस भाज्य संख्या है, इसको अभाज्य संख्या बना लेंगे, ये हो जाएगा तीन की पावर तीन की पावर छः गुणा पाँच की पावर नौ। ये हो जाएगा दो की पावर अट्ठाईस गुणा तीन की पावर अठारह गुणा पाँच की पावर नौ। सभी घातों का योग कर लेंगे, अट्ठाईस प्लस अठारह प्लस नौ, तो इनके अभाज्य गुणनखंडों की संख्या हो जाएगी पचपन। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या निकालनी है। दो की पावर तीन गुणा पाँच की पावर सात गुणा इक्कीस भाज्य संख्या है तो इसको अभाज्य संख्या बना लेंगे। इसको हम लिख सकते हैं सात गुणा तीन की पावर चार गुणा दस भाज्य संख्या है, इसको अभाज्य संख्या बना लेंगे, ये हो जाएगा दो गुणा पाँच की पावर आठ।
दो की पावर तीन गुणा पाँच की पावर सात गुणा सात की पावर चार गुणा तीन की पावर चार गुणा दो की पावर आठ गुणा पाँच की पावर आठ। जब p की पावर n गुणा p की पावर m दिया हो तो हो जाएगा p की पावर n plus m। दो की पावर तीन है, दो की पावर आठ है तो हो जाएगा दो की पावर ग्यारह गुणा पाँच की पावर सात है, पाँच की पावर आठ है तो ये हो जाएगा पाँच की पावर पंद्रह गुणा सात की पावर चार गुणा तीन की पावर चार। सभी घातों का योग कर लेंगे, ग्यारह प्लस पंद्रह प्लस चार प्लस चार, तो इनका योग हो जाएगा चौंतीस। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, इसमें अभाज्य गुणनखंडों की संख्या निकालनी है, सॉल्व कर लेंगे इसे। यहाँ पर दिया है छः, छः को अभाज्य संख्या बनाएंगे तो इसको हम लिख सकते हैं दो गुणा तीन की पावर चार गुणा आठ भाज्य संख्या है, इसको अभाज्य संख्या बनाएंगे तो ये हो जाएगा दो की पावर तीन की पावर छः गुणा दस की पावर दी है आठ, दस को लिख देंगे दो गुणा पाँच की पावर आठ और यहाँ दिया है बारह, बारह को लिख देंगे दो गुणा दो गुणा तीन की पावर दस। ये हो जाएगा दो की पावर चार गुणा तीन की पावर चार गुणा दो की पावर अठारह गुणा दो की पावर आठ गुणा पाँच की पावर आठ गुणा दो की पावर दस गुणा दो की पावर दस गुणा तीन की पावर दस। दो की पावर को जोड़ लेंगे, ये हो जाएगा दो की पावर पचास गुणा तीन की पावर को जोड़ लेंगे, तीन की पावर चार, तीन की पावर दस, तो ये हो जाएगा तीन की पावर चौदह गुणा पाँच की पावर आठ। सभी घातों का योग कर लेंगे, पचास प्लस चौदह प्लस आठ, तो इनके अभाज्य गुणनखंडों की संख्या हो जाएगी बहत्तर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा।